नॉमिनेशन टास्क पर सबसे बड़ी अपडेट सेट पर से आई है, आप लोगों को बताता हूँ कि आखिरकार क्या एक्जेक्ट बात है अब दोस्तों बात करते हैं, नॉमिनेशन टास्क में यहाँ पर एक्टिविटी एरिया में एक बड़ा सा शेर का मूँ बना दिया गया है मुझे पिशले बार का साप याद है, इस बार इन्होंने शेर बनाया है और जो बैड़ गया शेर की घड़ी पे वो कर देगा नॉमिनेशन टास्क आगया है तख्वीर, किसकी तकदीर किसके हातों में होगी क्या यहाँ पर एलविश की तकदीर पलक जी या अविनाश के हातों में है जानते हैं और एलविश तो डेफिनेटली आउट हो गई, मतलब स्वरी आउट नॉमिनेशन में जाएंगे ही जाएंगे क्योंकि घरवाले जो है इस्पेशली ये तीन लोग पलक पलक जी या और अविनाश ये तीनों चुड़े पड़े बैठे हैं तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले कि तकदीर किसकी किसमत किसके हात में है तो यहाँ पर सबसे पहले मनिशा तो सेव है क्योंकि मनिशा इस घर की कैप्टन वहीं अगर बात करें पूजा भट की दोस्तों तो सकता है अभी धीटेल जैसी आती मैं आपको बस जरूर बताऊंगा बेबी का कि तकदीर पूजा भट के हातों में है which I personally find out कि पूजा भट शायद कर भी सकती है नहीं भी अगर करेंगी तो reason ये दे देंगी कि भाई कल के उसके behavior से I am really not happy जिया की तकदीर जो है दोस्तों वो जद के हातों में है safe है जी है इसका मतलब Elvish की तकदीर जो है वो फलक के हातों में है इनका कोई भरोसा नहीं है क्योंकि अगर बात करें तो Elvish और पिछले हफते फलक नहीं जो है स्वारी, एलविश की तखदीर फलक क्या हातों में है हाँ, definitely तब तो दोस्तों यहाँ पर definitely वो out करेगी, करेगी उसे मैं अभी eviction में डालेगी, डालेगी, डालेगी आशिका की तखदीर अविनाश के हातों में definitely अविनाश डालेगा ही डालेगा ऐसा लग रहा है जद की तक्दीर आश्का के हातों में है आश्का अगर गेम खेलना शुरू कर देती है बंदी तो हो सकता है कि जद को वो आउट करने के लिए डाल दे वैसे मैं चाहता हूँ कि जद को डाले कमजिकम उसको इविक्षन का डर तो पता चले फिर उसके बाद अभिशेक की तक्दीर जो है जिया के हातों में है जो की 101% जिया खेल जाएगी और बोलेगी कि मैं अभिशेक को नॉमिनेट नहीं करूंगी अभिशेक के हातों में है तो शायद अभिशेक डाल दे अगर अगर क्योंकि वो डिजन दे सकते हैं कि फलक जो है वो खुल के नहीं बोल रही है ये नहीं करे वो नहीं करे ऐसा हो सकता है आपको क्या है कहना कॉमेंट करके जरूर बताएं और कौन नॉमिनेटर का ये भी मैं आपको जरूर बताँगा बाबाई